ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हमारे धर्मशास्त्रों और पुराणों में पूजा पाठ और दिनचर्या से जुड़े कुछ ऐसे नियम बताए गए हैं जिनका पालन करना हर व्यक्ति के लिए जरूरी माना गया है। सुबह उठने से लेकर रात्रि में सोने तक हर पहर को लेकर शास्त्रों में कुछ विशेष नियम बताए गए हैं, जिनका पालन करने से न सिर्फ हमारे जीवन में खुशहाली आती है, बल्कि हमें पूजा पाठ का भी उचित फल प्राप्त होता है। दोस्तों, अधिकतर हम सभी इस बात पर ध्यान देते हैं कि सुबह उठकर क्या करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि सुबह उठकर जो कार्य किया जाता है उसका असर पूरे दिन पर पड़ता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सुबह की तरह ही रात्रि का भी विशेष महत्व होता है। रात में सोने से पहले हम जो कार्य करते हैं उसका असर हमारे जीवन पर पड़ता है। हमारे शास्त्रों में कुछ ऐसे कार्यों के बारे में बताया गया है जिन्हें रात्रि में भूल कर भी नहीं करना चाहिए। अगर यह कार्य आप गलती से भी रात्रि में कर लेते हैं तो इससे आपके जीवन पर बुरा असर पड़ेगा। कार्यों को रात्रि में सोने से पहले करने से जीवन में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, कार्यों में बाधाएं आने लगती हैं और पूजा पाठ का भी उचित फल प्राप्त नहीं होता। आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानते हैं कि कौन से ऐसे कार्य हैं जिन्हें रात्रि में सोने से पहले भूल कर भी नहीं करना चाहिए, जिससे हमारे जीवन में प्रगति हो, सकारात्मक ऊर्जा का संचार हो और देवी देवताओं की भी कृपा प्राप्त हो। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूज़फुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, सबसे पहला कार्य है गायत्री मंत्र का जाप। शास्त्रों में इसके बारे में विस्तार से बताया गया है। ज्ञान और शक्ति रूपा माता गायत्री के मंत्र का जप समस्त प्राणियों के लिए कल्याणकारी बताया गया है, लेकिन इसके लिए नियत समय, नियम और मर्यादा का पालन करना जरूरी होता है। गायत्री मंत्र जपने का सर्वथा उपयुक्त समय सुबह सूर्योदय से पहले और संध्या काल में होता है। रात को सोने से पहले कभी भी गायत्री मंत्र का जप नहीं करना चाहिए। गायत्री माता के तीन स्वरूप माने गए हैं, जो कि हैं प्रातः, दोपहर और संध्या। धार्मिक दृष्टि से सुबह के समय खड़े होकर किया गया संध्या कर्म और गायत्री जप रात के पाप और दोषों को दूर करते हैं और शाम को बैठकर किया गया संध्या कर्म और गायत्री जप दिन में हुए दोष और पाप नष्ट करते हैं। इसलिए गायत्री मंत्र का जाप प्रातः या फिर संध्या काल में ही करना चाहिए। रात्रि में सोने से पहले कभी भी गायत्री मंत्र का जाप ना करें।
दोस्तों, गायत्री मंत्र के अलावा रात में सोने से पहले पितरों का ध्यान करना भी शास्त्रों में मना किया गया है। पितरों के बंधन का समय दोपहर का माना गया है। पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए शाम के वक्त गोधूली बेला में दक्षिण दिशा की तरफ दिया जलाकर रखें या फिर कोई बल्ब भी जला सकते हैं। मान्यता है ऐसा करने से पितरों का मार्ग प्रशस्त होता है। रात को सोने से पहले आपको अपने इष्ट देवता या फिर कुल देवता का ध्यान करके सोना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और आप प्रगति करते हैं। ये ध्यान रखें, रात्रि में केवल भगवान का ध्यान करें, पितरों का ध्यान दोपहर या संध्या काल के समय ही करें। दोस्तों, रात्रि में सोने से पहले कभी आईना नहीं देखना चाहिए। इसे वास्तु के लिहाज से अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी मान्यता है कि रात को सोने से पहले आईना देखकर सोने से डरावने सपने आते हैं। अगर आपके बेडरूम में आईना है तो रात को सोने से पहले उसे ढक दें, ताकि सोते वक्त परिवार के किसी भी सदस्य की परछाई उसमें ना दिखे। वहीं वास्तु में यह भी कहा जाता है कि सुबह भी उठते ही आईने में अपनी सूरत नहीं देखनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि सोकर उठने के बाद आपके चेहरे पर आलस्य होता है और आपके ऊपर नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होता है, इसलिए आईने में चेहरा देखने से इस नकारात्मक ऊर्जा में और बढ़ोतरी हो जाती है और आपका पूरा दिन अच्छा नहीं गुजरता। ऐसी भी मान्यता है कि रात को आईना देखने से चेहरे पर झाइयाँ भी नजर आने लगती हैं। दोस्तों, रात्रि में सोते समय भगवान के दर्शन करके सोना बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन भगवान शिव जी के वैराग स्वरूप का दर्शन नहीं करना चाहिए। भगवान शिव को विरक्ति और वैराग्य का प्रतीक माना गया है, इसलिए सोने से पहले भगवान शिव का चेहरा नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से आपके दाम्पत्य जीवन में अलगाव पैदा हो सकता है। भगवान शिव का वह चेहरा जिसमें भगवान शिव वैराग्य की मुद्रा में हो, तप की मुद्रा में हो या फिर तांडव की मुद्रा में हो, ऐसा चेहरा नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से आपके दाम्पत्य जीवन में अलगाव पैदा हो सकता है। इसलिए शयन कक्ष में भगवान शंकर की तस्वीर या प्रतिमा लगाने को मना किया जाता है। वहीं पूजा पाठ में भगवान शिव के गृहस्थ रूप महादेव की पूजा की जाती है। महादेव का जो चित्र अपने पूरे परिवार के साथ होता है, आप उनका दर्शन करके सो सकते हैं। आप चाहें तो सोने से पहले भगवान राधे कृष्ण के भी दर्शन कर सकते हैं। इससे आपके दाम्पत्य में मधुरता लौटने के साथ उत्सुकता भी बनी रहेगी।
दोस्तों, सोने से पहले कई बातों में से एक बात ध्यान रखने योग्य यह है कि सोने से पहले ज़्यादा हंसना नहीं चाहिए। हालांकि इस बात का कोई वैज्ञानिक या फिर धार्मिक आधार नहीं है कि सोने से पहले हंसे ना, लेकिन लोक मान्यताओं के आधार पर ऐसा कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति को सोने से पहले बहुत हंसना नहीं चाहिए, नहीं तो अगले दिन सुबह से लेकर रात तक उसे कष्टों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, रात को कभी भी झूठे मुंह या फिर बिना पैर धोए नहीं सोना चाहिए। कभी भी अधोमुख होकर दूसरे के बिस्तर पर, गंदे घर में या टूटे हुए खाट पर भी नहीं सोना चाहिए। रात में सोने से पहले दो घंटा पहले ही भोजन कर लेना चाहिए। ऐसा करने से अच्छी नींद आती है। रात में हमेशा बाईं करवट लेटना चाहिए। ऐसा करने से सेहत अच्छी रहती है। सोते समय पैर की दिशा पर भी विशेष ध्यान देना चाहिए। घर के मुख्य दरवाजे की तरफ पैर करके कभी नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से सेहत और समृद्धि को हानि होती है। घर के मुख्य दरवाजे की तरफ पैर करके मृत व्यक्ति को लिटाया जाता है, इसलिए कभी भी घर के मुख्य दरवाजे की तरफ पैर करके नहीं सोना चाहिए। दिशा की तरफ सिर रखकर सोने से ज्ञान में बढ़ोतरी होती है। दक्षिण दिशा में सिर रखकर सोने से शांति, सेहत और समृद्धि मिलती है, इसलिए इन दोनों दिशाओं में ही सिर करके सोना चाहिए। दोस्तों, रात्रि में सोते समय इन नियमों का पालन अवश्य ही करना चाहिए। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.